नमस्ते यहाँ पर हमने Poco F1 device को उपर लेटेस्ट Voltage OS 3.0 का जो आपडेट है इस्ट्रोल किया है एंड यहाँ पर इस वीडियो के दरण Voltage OS का जो फुल रिभू है आपके सथ शेयर करने वाले है यह जो रहाँ में उस तो Android 14 को उपर बेसर के तियार किया गया है Android 14 के साथ सभी जो फिचर से यह पर एड किया गया है तो यहाँ पर हमने Poco F1 device को पर Voltage OS 3.0 का जो अनपिशल बेल्ड है इंस्ट्रोल किया है यहाँ पर November का जो सिकूर्टी पैच अप्रेट देखनों को मिलेगा 4.9 का नेल के साथ यह जो बिल्डो उस तो enforcing बाला बिल्ड है सबसे पहले यहाँ पर इस ROM के साथ काफी स्मूथ Android 14 का experience देखनों को मिलेगा देश सकते हैं अपर theme icon का जो option से काम कर जाएगा प्लस यहाँ पर widgets का जो option से add किया गया है और quick settings panel के अगर बात करें तो कुछ इसरा से quick settings panel भी देखनों को मिल जाएगा यहाँ पर pitch black theme का जो option एड़ किया गया है advanced reboot का option है power menu के साथ जो है आप recovery bootloader and system UI को reboot कर पाऊगे तो इस ROM को हमने लगबख जो है पर 4 days से यूज़ कर रहे हैं एड़ी जो experience से सच में काफी बढ़ीया है अब ही तक हमने यहाँ पर कोई भी lag को notice नहीं किया है कोई भी जो है issue हमने यहाँ पर notice किया है नहीं किया है काफी smooth, stable experience देखनों को मिल रहा है तो सबसे बहले यहाँ पर बात कर लेते जो app opening animation है एप closing animation ने काफी smooth देगनों के मिलेगा यहाँ पर Android 14 के साथ काफी बड़िया experience देगनों के मिलते हैं कुछ interesting features को भी add किया गया है जो की voltage हो इसके साथ available है तो सबसे पहले यहाँ पर इस ROM के साथ hidden apps का option है add किया गया है इसके लिए आपको यहाँ पर Home Settings महें मेंजाना होगा उसके बाद यहाँ पर इस option में tap करके यहाँ पर hidden apps का option है add किया गया है तो यहाँ पर hidden apps में जाके यहाँ पर कोई भी application को लॉक कर सकतो और इभर यहाँ पर height भी कर बाभागी तो यह पर hidden apps का जो option है add किया गया है voltage हो इसके साथ जो की काफी बड़ीया तरीके से काम कट जाएगा और यह पर always on display का जो option से काम कटते है poco f1 device को पर जो है amoled display नहीं है तो अगर आप always on display की use करेंगे तो आपको जाधा battery drain देखनों के मिलेगा यह सबको धार में देना होगा बाकी यह पर overall जो UI है काफी smooth देखनों के मिलता है और यह पर QR code scan करने का जो option से add किया गया है प्लस यह पर page block theme का जो option से add किया गया है इसे भी आप use कर सकते हो यह पर theme icon के साथ जो है यह पर overall जो display से काफी बढ़िया है यह पर app opening animation, app closing animation काफी smooth देखनों के मिल जाएगा और इस तरह से पर dialer के साथ जो UI देखनों के मिलता है यह पर by default aperture camera को add किया गया है तो यह पर photo, video and QR code scan करने का जो option से add किया गया है यह पर इस ROM के साथ जो है camera to pay के साथ जो है full का support है इसका मतलब है Gcam यह पर काम कर जाएगा, आप simply यह पर जो Google camera को भी install कर सकते हो वाल्टेज हो इसके साथ, बाइद बए रिसल ने हमने Gcam 9.2 का जो latest update है उसका review video upload किया है आप simply Google camera का जो playlist है वह आपर जाके check out करके देख सकते हो यह पर इस ROM के साथ जो है यह पर FM radio का जो option है add किया गया है तो simply यह पर headphone को connect करके आप जो है FM radio को जो है use कर सकते हो प्लस dedicated जो है अपर gaming mode भी available है यह पर add किया गया है इस सरह से overall जो ही UI देखना के बनता है definitely यह जो voltage हो इसका जो build है Android 14 के साथ काफी बड़े दरी के से काम कर जाएगा यह पर Wi-Fi काम कर रहा है Bluetooth काम कर रहा है torch यह पर काम कर जाएगा hotspot और Wi-Fi को आप एक साथ यूज़ कर सकतो night mode का option है dark mode का जाएगा extra dim का option है always earn display का option है add किया गया है सभी जो connectivity related सभी जो फिचर से यह पर काम कर जाएगा voltage काम कर रहा है Wi-Fi काम कर रहा है mobile data काम कर जाएगा यह पर calling भी काम कर रहा है कोई भीश नहीं है यह जो build है उसको Android 14 के साथ यह पर पहला build है यह पर इसलिए कुछ-कुछ फिचर से यह पर available नहीं है जो कि definitely next update में जो है add हो जाएगा यह पर सबसे बड़ी बात है POCO F1 device को सथ आप जो है fingerprint के साथ सच है face unlock को भी use कर सकते हो तो यह पर face unlock को add किया गया है यह पर जो face unlock है यह पर काम कर जाएगा काफी fast है देख सकते हो यह पर face unlock काम कर रहा है बहुत ही fast device जो है पर unlock हो जाएगा यह सबसा बड़ी है बात है और IR face unlock को option है fingerprint sensor के अगर बात करें fingerprint sensor भी काम कर जाएगा बहुत ही fast आपको चैसरा से fingerprint sensor के साथ भी device को wake up कर सकते हो यह पर IR face unlock का option है काम कर जाएगा यहाँ पर एक बात है face unlock को यहाँ पर रेजिस्टर करने के बात जो एक बात जो system UI उसे एक बार restart कर लेना तो face unlock जो है और भी बड़िये तरिके से यहाँ पर काम कर जाएगा पर मेंस की बात करे है यहाँ पर हमने कुछ benchmarking application यहाँ पर रान किया था इस ROM के साथ यहाँ पर 3DMark के साथ जो wildlife के साथ 2160 का स्कोर है देखनों को मिल गया है POCO F1 device के साथ यहाँ पर 3DMark का स्कोर है काफी सही है काफी बढ़िया है Geekbench 5.5.1 के साथ single core के साथ 470 multi core के साथ 2028 का स्कोर है देखनों को मिल गया है यहाँ पर multi core का स्कोर है आवरेस से ज़्यादा देखनों को मिल गया है सिंगल लिग कोर डोनों के साथ यहार यहाँ पर 2.0 के साथ 529 और स्केल यहाँ ए जहाँ ए सिंगल कोर के साथ यहाँ पर डिविनेटली वर्टे जो इसके साथ एंड्रोइट 14 के साथ पोको F1 डिवेस को पर बड़िया स्कोर देखनों के मिलता है यहाँ पर जो है बाई डिफल्ट उदाउट मैजिक्स उदाउट रूट सेपनेट पास हो जाएगा मतलब गूगल पर फोन पर इस तरह की जो एपलिकेशन है बाई डिफल्ट काम कर जाएगा जैसे कि आपको बताया है इस रॉम के साथ एंड्रोइट 14 के साथ बड़िया एक्स प्रेज देखनों के मिलता है सभी जो फीचर से यापर काम कर जाएगा है सभी जो ऑप्शन से यापर काम कर जाएगा एनिवे यापर बात कर लेते हैं बैट फ्री बैकप के बारे में यापर जो है सिलिप मोट का ऑप्शन है यापर थार्मल पोफैल का जो ऑप्शन से एड्ट किया गया है बैटरी बैकप के अगर बात करें तो यहाँ पर लगबग जो है शिक्स आउर के आसपास जो है इसकीन अन टाइम देखनों को मिलेगा फाइब आवर से शिक्स आउर के आसपास हमरे बास जो Poco F1 डिवाइस से इसका जो बैटरी हेल थे काफी जो है बडिया नहीं है इसलिए पर बैटरी ज़्यादा ड्रेन होता है अगर आपके बास जो डिवाइस से उसमें नया बैटरी है तो आपको ज़्यादा अच्छा बैटरी बैकप देखनों को मिल सकता है यापर जो है लगबग 5 आवर से 6 आवर के आसपास जो है बैटरी बैकप देखनों को मिल जाएगा अगर आपके यूजर हो तो और डिफिनेटली यूजर टी यूजर डिपन करता है जाएगा अपलोक का जो आप्शन काम कर जाएगा प्लस हीडिन अपका जो आप्शन है एड किया गया है प्लस यह पर कस्टमेशन आप्शन भी देखनों को मिलता है यह पर सरस्दबार कुईक सेटिंग्स थीम्स बटन्स लॉक स्कीन पावर मेनू नोटिफिकेशन यह सभी जो कस्टमेशन आप्शन से इस भी आट किया गया है तो यह पर कुछ-कुछ फिचर से अपर डिफिनेटली अविल नहीं है जो कि यह पर फ्यूचर आप्ट में आट हो जाएगा बट आल्मोस्ट सभी जो है यह पर कह सकतो हो आल्मोस्ट जितने भी यूसफुल आप्शन है यह पर अबल डिफिनेटली अपको वोल्टेजोस के साथ जो एंड्रोइट 13 है उसमें आपको ज्यादा फिचर्स देखनों को मिलेगा बट यह पर फ्यूचर आप्ट में भी वोल्टेजोस 3.0 एंड़ट 14 के साथ भी नय नया फिचर्स देखनों को मिल जाएगा फॉर यह आपर सिस्टेम के साथ जो ई тогда जो उपिचन है एड्ट किया गया है शायद यह पर इप अफ्यूचर का जो मिलें क्योंकि यह जूरॉफ है अनीड बेल्ट है मिल भी सकता है डू यह बडर ट्रार करको देखना बागी गिसर का जो जो प्योग इस्किन एड्र टैप पावर बटन का ओप्शन है वान हेनेट मोड नेविगेशन एसे भी ओप्शन जो है काम कर जाएगा बाकी आप और जो है एंडरोइट 14 का जो लॉक स्किन केस्टेमिशन का जो ओप्शन से काम कर जाएगा डबल टैप टू वेकप का ओप्शन है लाइब डिस्पले प्लस यापर जो है वीडियो को लाइक कर देना वीडियो को शेयर कर देना चैलेंड को सब्सक्काइब करके घंटी वाला आइकन को दबाके आल सेलेट करके इंस्टेगाम में फॉलो कर पाओगे प्लस यापर जो है यह जो वल्टेज इसका जो इंस्टलेशन वीडियो है अलड़े हमने अपलोड किया है पोको एफ़न का जो प्लेलिस्ट है उसे भी चेक आउट करके देखो एनिवे चलो मिलते नेक्स वीडियो को उपर थैंक यू वेरी मच फॉर वाचिन दिस वीडियो बाई बाई